हेलो दिये स्टुडेंट्स स्वागत है आपका अपने चैनल विकास जेयर सॉलिशन्स पर अब आपको पता होगा अब आपको लेक्चर वाइस दी है जबकि ये क्वेशन के आदार पर ये वीडियो बनाने की मैंने तयार किये ठीक है तो स्टार्ट करते हैं तो अशोग द्वारा निर्मित भारत का राजचिन सिंग इस्तंग जो है ठीक है जो चार सी जो सिंग दिखाते हैं एक छुपा रहत साथ 1 तीन सामने होते हैं तो वहूं उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है तो वह कहां पर है वारानसी में सारनाथ है जगे वारानसी गे पास वहाँ पर पढ़ता है ठीक है सारमाथ में है very important question है याद रखिएगा next question है उत्तप्रदेश में供ो खंड़ी स्तूप नेक्स्ट क्रश्चन है उत्तर प्रदेश के किस जिले में त्रवेणी इस्ट्रक्ट्रल लिमिट्टड कार खाना है जो यह त्रवेणी जो है मानेता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है तो यह है कानपूर में ठीक है नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के प्रिसिद संगीतग्य स्वामी हरीदास किस मुगल शाशक के समकालीन थे तो इसका यह काफ इंपॉर्डन कॉश्चन है ठीक है तो उसीदास हरीदास यह सब अकबर के समकालीन थे नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में सरवादिक प्रचलित लोक नरत्य है नेमलिके तुमें से कौन सा है तो नोटंग की सबसे ज़्यादा प्रचलित लोक नरत्य है जो यूपी का है ठीक है नोटंग की नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक नरत गुजरात के डांडिया नरत जैसा है तो यह पाई डंडा ठीक है याद रख तो डंडा से ठीक है उसमें डंडे होते हैं डांडिया में तो पाई डंडा नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का छोलिया नरत गती किस जाती में प यह सुर्ज को कुरषी द्यारव लगबख कितने प्रतिशत आय नहीं होती है तो 68 परसेंट जो आय होती już प्रतिश को क्रषी पर तो यह पाई र tämä उत्तर प्रदिश के बंदा में याद रखिए गांस पॉरण ब्लास्टिक फायर के लिए उत्तर प्र गंडार काहा है तो अभी पीछ पता है मेनरे रज्यत से बंदेशIn में कौन सा इस्तान है तो दूसरे नमर पर पस्च मंगाल के बाद उत्तर प्रदेश में किस मौसम में सर्सों की उपज की जाती है तो रभी में वह आते हैं सर्सों उत्तर प्रदेश में राणी लक्ष्मी बाई बांध परियोजना किस नदी पर है बेतवा नदी पर है ठीक है नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में शार्दा नहर पढ़ना ली, कर नर्मान कारे किस वर्ष हुआ था तो ये शार्दा नहर सबसे लंबी नहर है उपी की, 1928 में इस पर काम शुरू हुआ था, उत्तर प्रदेश में कुल सिंचित भूमी का कित्ते प्रतिशत नहरों द्वारा स सिंचित होता है तो नहरों द्वारा लगवे, 30% सिंचित होता है, उपी का कुल सिंचित भूमी है उसका इससा, नेक्स्ट प्रदेश की आगरा नहर, ओकला के पास किस नदी से निकाली गई है तो ये ओकला आपको पता होगा, नोइडा की तरफ पढ़ता है ये ओकला, ठीक जोन गोशित किया गया हो सकता है पूछ ले आपसे, तो कौन सा गोशित गया है, चम्मल राश्ट्य उब्यारन, ये कहां पर है, ये बांदा में पढ़ेगा, यूपी के थोड़ा सा ये मद्य प्रदेश में भी इसका पाट आएगा, नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का वर भाहिक का महल प्रदेशों में कहां परिस्तित है, ये जो दभाहिक का महल है ये फट्यपुर सीखरी मैं, करणवास प्रदेश के किस जले में परता है, टो वे लोन करणवास आपमने सुनाओगा, ये फामस जगे है बुलंद शेयर में, ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तर में operation Green कव लागो किया गया था तो एक जुलाई 2005 को लागो किया गया था उत्ता प्रons fantast को यह कहाँ पर है तु कहाँ उत्तरप्र्देश का प्रमुख लोख मैं उत्तरप्रदेश का प्रमुक लोग गीत उत्तर प्रदेश की सब Engineer मेह्धपूर्ण नगदी फसलं सी या तो है गन्ना नेक्श्ट प्रदेश में रास्चिक संस्तान जोग में सब्सद्रद्र जोगा पहले उत्तर प्रदेश में शस्त्र जलवायू छेत्रों की संक्या है यानि जो एग्रो क्लाइमेटिक जोंस हैं क्रशी जलवायू छेत्र वो यूपी में कितने हैं तो वह नौ जबकि प्रमुख पूछे यहां पर मेजर पूछ लेता तो प्रमुख तीन है और टोटल नौ है उत्तर प्रदेश में सरवादिक छेत्रफल वाली आम की प्रजाती कौन सी है तो दशेरी है नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश की जलवायू कैसी है तो ऊश्न कटी बंदी है मांसूनी प्रकार की जलवायू है यूपी की नेक्स्ट पूंट है उत्तर प्रदेश में लाजियाबद वैशाली वाला कोशाम भी नहीं है दिल्ली वाला नेक्स्ट उत्तर प्रदेश का नौचंडी मेला कहां पर लगता है बहुत फेमस मेला है मेरट का है उत्तर प्रदेश सबसे अधिक मेले किस इस्तान पर लगते हैं सारे मेले मैंने कवर करा चुका हूँ पहले वीडियो में यूपी स्पेशल के वो देख लीजेगा यहां पर प्रेक्टिस हो रही है आपकी उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक मेले किस इस्तान पर लगते हैं तो महतुरा में लगते हैं सबसे ज्यादा मेले शायद 2200 की करीब ऐसा कुछ है टोटल नेक्स है उत्तर प् कुम्ब के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है तो वो है नौचंडी मेला जो भी हमने उपर पड़ा था मेरत में लगता है प्रिसिद्ध कुम्ब मेला निम्लिकित में से किस नगर में नहीं लगता है चार जागे लगता है कुम्ब मेला ठीक है जैंति का प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश में किस नगर में आयोजन किया जाता है तो व्रिद्दावन किया जाता है व्रिद्दावन ना हो तो मा थुरा टिक कर दीजेगा उत्तर प्रदेश में राम का था संग्राले कहां पर इस्तित है तो यह है आयोध्या में राम आ रहा ह है यह इलावाद में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जला कौन सा है तो यह फर्रुखाबाद इंपर्टेंट कोशन है याद रखीएगा उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जला है फर्रुखाबाद मोतिलाल नहलू संग्राले मोतिलाल नहलू जो बाल संग्राले है ये प्रदेश में कहाँ परिस्तित है तो ये है लखनव में ठीक है नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के उच्च नयायले की खंड़ पीट कहाँ पर है तो मेन तो आपको पता होगा उत्तर प्रदेश के जो नयाल है वो अलावात का है लेकिन उसकी एक bench भी है कहां पर है वो लखनव में है ठीक है राज़दानी में हमारी उत्तर प्रदेश में सबसे उंचा बांध कौन सा है तो राम गंगा बांध है उत्तर प्रदेश के प्रिथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रकाशक कौन थे यह नियूस्पेपर था उसके प्रकाशक कौन थे लीडर के पंड़त मदन मोहन माल भी है उत्तर प्रदेश में सम आवले का सरवादिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है तो यह आपको पता होगा प्रतापगड आवलेव सबसे ज़्यादा होता है विटामेंसी मेर्शी वालमी की आश्रम कहां पर इस्तित है बहराइच में लगता है ठीक है उत्तर प्रदेश में किस नगर में खुसरो भाग इस्तित है तो यह लाहबाद में निम उमेंसे कौन सी बोली उत्तर-प्रदेश में नहीं बोली जाती है डॉंग रीणी नहीं बोलिया ती जम्मू कश्री नहीं बोली जाती है बाकी ब्रज अवदी वोजपूरी यह सब बोलते हैं उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुदवा नेशनल पार्क किस जिले में इस्तित है तो ये लखिमपुर खेरी में है जो सबसे बड़ा जिलाया यूपी का बीतरगाओं का जो प्रसिद्ध मंदर है उत्तरप्रदेश के किस जले में इस्तित है तो यह है कानपुर में ठीक है बीतरगाओं का जो मंदर है इटों का बना हो मंदर है कानपुर में इस्तित है उत्तर प्रदेश की कौन सी जन जाती तोरा ग्राम देवी की पूजा की जाती है तो बुक्सा जन जाती है उत्तर प्रदेश की वो ग्राम देवी की पूजा करती है उत्तर प्रदेश के जो ब्रद्चित्रे यहां प्रसिद्ध लोग गीत है एक कौन सा रसिया ठीक है और डांस भी होता है चरकूला डांस है यहां का और लोग गीत है रसिया बटेशवरनात मंदर प्रदेश के किस जिले में इसते थे तो यह जो बटेशवरनात मंदर है यह है आगरा में ठीक है यहां बटेशवर मेला लगता है तो बटेशवर मेला पूछे तो आगरा बटेशवरनात मंदर पूछे आगरा प्रिसिद्ध संगीताचार तानसेन की गुरु कौन थे? तो तानसेन की गुरु थे स्वामी हरीदास जो अकबर की समय में भी थे और इसके अलावा हरीदास अभी मैंने ऊपर पता था व्रंदावन मेला लगता है इंका उत्तर प्रदेश के किस शाषक ने प्रसिद्ध ख्याल राग कर सरजन किया है तो सुल्तान हुसेन शर्की ने ख्याल राग कर सरजन किया है उत्तर प्रदेश के रूदु के प्रसिद्य शायर गालिब का जनमस्तान है, तो वो आगरा है, ठीकके गालिब plays किरांती के समय ते यह पूछ लेता है कभी कभी स्कूल ऑफ पेपर टेक्नलोजी कहां पर है सहारनपुर में है ठीक है यह सहारनपुर लग दिया सहारनपुर होगा ठीक है रहा हो रहेगा उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड विश्वध्याले कहां पर है तो प्रदेश के लिए प्रदेश का कौन सा जिला फेमस है यूपी में वाराणसी फेमस है रेशम के लिए आपको बता हुआ है रेशम की साडियों ठीक है प्रदेश के किस जिले में बेंत वबांस की बनी कलात्मक वस्तुओं का निर्माण होता है यूपी में बरेली में नेक्स है उत्तर प्रदेश मिर्जपुर नगर किस हस्तिशिल पुद्योग के लिए प्रसिद्ध है तो मिर्जपुर सीरीज आईए आपको याद होगा उसम गाजयवार, नेक्स रेक कृत्रिम अंग निर्मान का जो उत्तर प्रदेश में नगर फेमस है वो कौन सा है, तो कानपुर और आगरा दौनों फेमस है, अगर दौनों आते हैं तो कानपुर टिक करना है, एक मिले तो आगरा टिक करना है, तो कानपुर या आगरा जो भी मिल ज तो मेरट में हस्तिनापुर पुरा नाम भी है इसका है उत्तर प्रिदेश के वारानसी जिले में कौन सा अभ्यारन है तो चंदरप्रवाब अभ्यारन है सबसे बड़ा अभ्यारन यूपी का पूचे तो हस्तिनापुर ही है उत्तर प्रिदेश के उन्नाव जिले में कौन सा अ साहरनपूर नकाशी होती है लखडी पर साहरनपूर में उत्तरप्रदेश की किन दो नगरों में मानसिक रूप से अविक्सत बच्चों के लिए विश्व विद्यालने हैं यानि जो mentally कमजोर होते हैं उनके लिए special दो नगरों में विश्व विद्यालने हैं कहां पर लखनव और इलहाबाद में ठीक है हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक होता है एक मेला लगता है सुलह कुल कहां पर होता है यह आगरा में होता है याद रगी है वेरी इंपोर्टन कॉश्चन है और अरंग्जे के गवर्नर बहराम खां द्वारा बनवाई गई चुनार मस्जिद उ फांचर की सुल्तान के द्वारा कहां पर मौजूद है जौन पुर में मौजूद है तीनों तरगे से कौशन आसकता है उत्ताप्रद्च में जौन पुरlor जिले की कहार जाती जो है ये एक न्रत्र करती है कौन सा न्रत्र​ 84 या नरत्य है ठीक है उत्तर प्रिदेश के मिर्जापुर जिले में आदिवासियों द्वारा कौन सा नरत्य किया जाता है तो मिर्जापुर में जो नरत्य करते है आदिवासि हो कहलाता है कर्मा ठीक है नेक्स्ट है बुंदेलखंड के कुमारों में प्रचलित नरत्य है जिस इस्त्रियों की भूमिका भी पुरुशी करते हैं नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का कौन से रथा है जिसमें नर्तक कुष्टी लड़ने कबड़ी खेलने और चड़ियों जैसी चेस्थाएं करते हैं तो ये कौन सा रथा है नटवरी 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 नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में अवदी वा भोजपूरी वाशा वाले छेत्रों में कौन सा लोग गीत गाया जाता है तो अवदी या भोजपूरी है जो आप पूरवांचल की तरफ जाओगे यूपी में तो कौन सा मिलेगा महाँ पर बिरहा ठीक है विरहा लोग गीत गाया जाता है याद रखिएगा लास्ट कॉशन है उत्तर प्रदेश में बुंदिलखंड छेत्र में एक वीर रस्य वरपूर प्रसिद्ध गायन शैली है यानि वीर्ड लोगों के लिए गाया जाता है क्या नाम है इसका बुंदिलखंड शित्र का है आलहा ठीक है क्या नाम है आलहा इसके लावग कुछ और question और देख लेते हैं specific UP के तो भारत दुरदर्शा नाम की किताब लिखी गई किसके द्वारा लिखी गई थी भारते इंदू हरीश चंद्र के द्वारा लिखी गई थी ठीक है next है महमूब ए इलाही या चिराग ए दिल्ली किसको कहा जाता है निजामुदीन ओलिया जी को कहा जाता है तीक है महभूब ए इलाही या चराग ए दिली निजामुतिन उलिया जी को कहा जाता है UP का जो सोन बद्र है यहाँ पे सरवादिक आदरभूमी पाई जाती है UP के जो सबसे ज़्यादा आदरभूमी वेट लेट्लेंट्स पाई जाते हैं वो 1991 से 2001 इस दर्शक में देखी गई थी, UP में सबसे अधिक विरद्धी दर, ठीके 25.8% रही थी, जबकि भारत में 1961 से 1971 में, 2001 की जनगर्णा की बात की जाए, जो 1991 से 2001 में थी, इसमें UP में लिंगानुपाद का जो विवेता हो सरवादिक रूप से घटाता है, यानि सबसे कम ह हुआ था इसमें, next point है, UP में सरवादिक लिंगानुपाद वाले जिला कौन सा है, तो वो है जौनपुर, जिसका एक हजार चौबिस है, फिर आजमगड़ है, 2019 और फिर है तेवरी है, 1070, next point है, 2001 से 2011 की दोरान, UP में साक्षर वियक्तियों की जो संख्या है, वो 11.3% बड़ी ठीक है, फिछले दाशक में कितनी बड़ी थी, 11.3%, और 2011 के अनुसर पुरुष साक्षर ता कितनी है, UP में 77.03%, महिला साक्षर ता है, 57.20%, यह लगबर 20% का अंतर है, महिला पुरुषों में, और एबरिज कितना है लगबर 67.7%, UP में जो साक्षर ता ता रहे, तो यह important questions मैंन बन जाएंगे, तो उमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आया होगा, और सभी को all the best, 1920 तारिक का जिन जिन का जील वार्डन का एक्साम है, चैनल के साथ बने रहे, बहुत अच्छा आप सपोर्ट दे रहे, ऐसी सपोर्ट देते रहे, आपके लिए जो best से best होगा, वो